हेलो बच्चों, कैसे आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा इंग्लिश का चैप्टर थर्टी जिसका नाम है बी ए नेटिजन इसका हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, ठीक है? इसके लिए वीडियो आप आखिरी तक जरूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के भी वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन अगर वहाँ नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है मैंने, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है यहाँ पे। सबसे पहले क्या है, मीनिंग्स, मतलब शब्दार्थ। फर्स्ट क्या देखो इसमें नेटिजन। नेटिजन मतलब क्या होता है, a person who uses the internet often, मतलब कि एक ऐसा इंसान जो हमेशा इंटरनेट यूज करता हो, मतलब बार बार इंटरनेट यूज करता हो। आज के समय में तो लगभग हर कोई ऐसा है इंटरनेट यूज करने वाला, ओके, उसके बिना तो कोई काम ही नहीं होता है। सेकंड क्या, बॉट अबाउट। बॉट अबाउट का मतलब क्या होता है, कॉज्ड समथिंग टू हैपन, मतलब कि आ, कुछ होने का कारण आप बोल सकते हो, ठीक है, कुछ होने का कारण। उसके बाद देखो क्या है थर्ड में, क्या अमेजिंग। अमेजिंग मतलब क्या है, एक्सट्रीमली सरप्राइजिंग, मतलब कि एकदम आश्चर्यचकित, ठीक है, एकदम सरप्राइजिंग। फोर्थ क्या लिंक। लिंक मतलब क्या, to make a connection between things. Link मतलब कि दो चीजों के बीच में जो जोड़ रहता है उसे हम लिंक बोलते हैं, ठीक है। फिफ्थ क्या आपको ब्राउजिंग। ब्राउजिंग मतलब क्या, looking at information on the internet, मतलब कि कोई भी जानकारी जो इंटरनेट पर है उसे देखना, उसको हम बोलते हैं ब्राउजिंग, ठीक है। सिक्स क्या सर्फिंग। सर्फिंग मतलब क्या, spending time visiting a lot of websites. Surfing मतलब क्या, देखो कि बहुत सारी वेबसाइट पर विजिट करना, इंटरनेट पर विजिट करना, वहां पे टाइम स्पेंड करना। सर्फिंग देखो, अगर उसका असली मतलब देखोगे, सर्फिंग मतलब एक और होता है कि लहर के ऊपर जो सर्फिंग करते हैं वो सर्फिंग बोर्ड पे खड़े होके वो रहता है, लेकिन इंटरनेट पे सर्फिंग करने का मतलब ये होता है कि कई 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 वेबसाइट पर जाना, वहां पे टाइम स्पेंड करना। ओके, सेवन क्या अपडेट। अपडेट मतलब क्या, to make something more modern by adding the latest information. क्या मतलब कि किसी कोई चीज, किसी भी चीज को और भी ज्यादा मॉडर्न, और भी ज्यादा मॉडर्न बनाना, उसमें और ज्यादा इंफॉर्मेशन ऐड करके, जानकारी ऐड करके, ठीक है। ओके, यहाँ पे देखो मॉडर्न में ये गैप नहीं आएगा, गलती से हो गया, मैं सही कर देता हूँ। तो देखो इस तरीके से आपको रहेगा, ठीक है। एट्थ का भी आपको देखो बी ऑनलाइन मतलब क्या, to be able to use email और द इंटरनेट, मतलब कि ईमेल और इंटरनेट यूज कर पाना, ठीक है। अभी देखो क्वेश्चन टू के आपको लिस्ट द वर्ड्स और phrases related to the computer और इंटरनेट। क्या बोले यहाँ पे कि ऐसे वर्ड्स या फ्रेज आप लिखो जो इंटरनेट से रिलेटेड हो। अब देखो आंसर में क्या है, नेटवर्क, एक तो नेटवर्क हो गया, ये भी इंटरनेट से रिलेटेड है। फिर log on, log off, website, world wide web. World wide web मतलब क्या, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट आपने सुना है ना वो। उसका कंप्यूटर प्रोग्राम्स, ये भी हमारा इंटरनेट से रिलेटेड है। सर्च इंजन्स ये भी, ब्राउजिंग ये भी, सर्फिंग ये भी, अपडेट ये भी। तो ये सारे वर्ड्स है जो हमने चैप्टर में से निकाल के यहाँ पे लिखा है जो इंटरनेट से रिलेटेड हो, आप और भी निकाल के लिख सकते हो। ओके, अब चलो क्वेश्चन नंबर थ्री पर चलते हैं। यहाँ पे क्या हमें बोल रहे हैं, answer the following questions in one sentence, एक वाक्य में जवाब देने बोला गया है। तो इसमें देखो पहला आपको क्या है, पहले देखो यहाँ पे आपको बोल रहे हैं have you ever seen or used a computer. देखो क्या बोल रहे हैं आपको कि क्या आपने कभी कंप्यूटर देखा या यूज किया है। तो इसका तो आंसर आप बोल सकते हो yes I can, I use a computer nearly every day at school और एट होम। मतलब कि हाँ मैं तो लगभग हर रोज कंप्यूटर या तो अपने स्कूल या तो घर पे यूज करता ही हूँ। सेकंड क्या, व्हाट इज द इंटरनेट। अब क्या आप पूछ रहे हैं इंटरनेट क्या होता है, तो आंसर क्या है, the internet is a network of computers. क्या बोले, इंटरनेट जो है वो नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर्स है जहाँ पे बहुत सारे कंप्यूटर्स एक दूसरे से जुड़े हों, ठीक है। थर्ड क्या, व्हाट इज वेबसाइट। क्या बोले, वेबसाइट क्या होता है। आंसर क्या है, website is a place on the net. क्या बोले, वेबसाइट जो होती है वो एक जगह होती है नेट पर, ठीक है। अब देखो आपको क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दिया गया है, यहाँ पे बोलो what is the world wide web. क्या बोले, वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है। तो आंसर क्या है, the thousands of website on the net together form the world wide web. क्या बोले, हजारों वेबसाइट जो हमारे इंटरनेट पर होती है वो साथ में मिलकर वर्ल्ड वाइड वेब बनाती है, W W dot. Okay. Fifth क्या, व्हाट आर सर्च इंजन्स। क्या बोले, सर्च इंजन्स क्या होते हैं। तो आंसर क्या है, search engines are special computer programs which help you to find different websites on the world wide web. क्या बोले, सर्च इंजन ये है जो एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो हमें मदद करता है अलग-अलग वेबसाइट वर्ल्ड वाइड वेब पे ढूँढने की, ठीक है, ढूँढने में। सिक्स क्या, what is meant by browsing और सर्फिंग। क्या बोले, ब्राउजिंग और सर्फिंग का मतलब क्या होता है। तो आंसर क्या, looking at the various websites is is known as browsing और सर्फिंग द नेट। मतलब कि क्या बोले कि, अ, कई अलग-अलग तरीके की वेबसाइट को अगर हम इंटरनेट पर देखते हैं तो उसको हम ब्राउजिंग या तो सर्फिंग बोलते हैं, ठीक है। सेवेंथ हो गया, अभी चलते हैं आगे। अब तो यहाँ पे हमें सेवेंथ हमने, सॉरी सिक्स हमने कर लिया है, अब चलते हैं सिक्स, अ, सेवेंथ की तरफ। क्या है, what is meant by being online. क्या बोले, ऑनलाइन का मतलब क्या होता है कि ऑनलाइन रहना। तो आंसर क्या है, when your computer is connected to the internet you are online. मतलब कि जब भी आपका कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्टेड हो तो उसको बोलते हैं कि आप ऑनलाइन हो, ठीक है। एट क्या, what is mean by being offline. क्या बोले कि ऑफलाइन का मतलब क्या होता है कि आप ऑफलाइन हो। इसका आंसर क्या है, when your computer is not connected to the internet you are offline. मतलब कि जब आपका कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं हो तो इसका मतलब है आप ऑफलाइन हो, ठीक है। नाइन क्या, व्हाट इज ईमेल और इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्या बोल रहे हैं कि ईमेल या आप बोल सकते हो इलेक्ट्रॉनिक मेल क्या होता है। तो आंसर क्या, the system of sending and receiving message और mail on computers is known as email और इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्या बोल रहे हैं कि मैसेज को आ, भेजना या तो रिसीव करना कंप्यूटर के द्वारा, उसको हम ईमेल या तो इलेक्ट्रॉनिक मेल बोलते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर टेन में आपको क्या है, यहाँ पे बोले व्हाट इज अ पासवर्ड। क्या बोले, पासवर्ड क्या होता है, तो आपको पता है क्या लिखोगे आप, a password is a secret word और ग्रुप ऑफ लेटर्स एंड और नंबर्स। क्या बोले, एक पासवर्ड एक खुफिया, ठीक है, खुफिया ग्रुप ऑफ लेटर्स और नंबर्स होता है, ठीक है। सीक्रेट वर्ड होता है, सीक्रेट एक शब्द होता है जिसमें लेटर्स और नंबर्स आते हैं। आपका भी पासवर्ड होगा, कुछ भी पासवर्ड आप लिख सकते हो, लिख सकते हो आप उसमें A B C D nine eight seven A B one two, ऐसे इतना सिंपल नहीं, मतलब थोड़ा हार्ड पासवर्ड आप ऐसे ही रखते होगे। अपने फो-, फ़ोन का भी लोग पासवर्ड रखते हैं, अपने फेसबुक का भी पासवर्ड रखते हैं, अपने instagram का भी रखते हैं, या तो अपना कोई अगर बैंक का कुछ अकाउंट हो फ़ोन में जो डिजिटल अकाउंट रहता है उसका भी पासवर्ड रहता है, तो ये पासवर्ड अलग अलग जगह यूज़ होता है। लेकिन क्या व्हाट इज नेटिजन, क्या बोले नेटिजन क्या होता है, कौन नेटिजन होते हैं? आंसर क्या, a person who uses the internet, वो uses the net is a netizen. क्या बोले, एक ऐसा इंसान जो इंटरनेट का इस्तेमाल करता हो उसे हम नेटिजन बोलते हैं, ठीक है। ट्वेल्थ क्या है, would you like to be a netizen. अब आपसे क्या बोले, क्या आपको नेटिजन बनना पसंद है? आंसर क्या, yes I would certainly like to be a netizen. क्या बोले, हाँ मैं एक नेटिजन बनना चाहूँगा। आज के समय पे तो हर कोई वैसे इंटरनेट तो हर कोई इस्तेमाल करता ही है, उसके बिना हमारा ना काम होगा ना हमारा अब उसको ऑफिस का काम होगा, कोई भी काम नहीं हो पाएगा। देखो अब ये भी वीडियोस जो मैं आप तक पहुंचा रहा हूँ ये भी इंटरनेट के द्वारा ही पहुंचा रहा हूँ। इंटरनेट नहीं रहेगा तो मैं वीडियो नहीं पहुंचा पाऊंगा आप तक। तो मैं भी एक तरीके का नेटिजन हूँ क्योंकि मैं भी रोज़ इंटरनेट यूज़ करता हूँ, रोज़ वीडियोज़ अपलोड करता हूँ, ठीक है। अब आगे देखो क्या आपको यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहे हैं draw a diagram to explain the idea of the internet. क्या बोले, एक डायग्राम आपको बनाना है ताकि आप आइडिया ऑफ जो इंटरनेट है उसको एक्सप्लेन कर पाओ। तो देखो इस तरीके से आप बता सकते हो। ओके, देखो यहाँ पे हमारा जो सैटेलाइट है उससे, उससे हमारा जो है, जो हमें कनेक्शन इंटरनेट का मिलता है वहाँ से मिलता है। हमारा जो भी एंटीना रहता है उसके द्वारा हमारे लैपटॉप, कंप्यूटर, ये सारी चीज़ों में आता है, ठीक है। ओके, फिर फ़ोन लाइन कनेक्शन भी देखो यहाँ पे दिखाया गया। इस तरीके से आप बता सकते हो। ओके, ये एग्जाम में आपको आएगा नहीं तो आप इसे खाली देख लो और बना लो चाहिए तो। अब देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको क्या बोल रहे हैं, सॉरी क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोल रहे हैं, find the picture of a computer with the help of your teacher and label the different parts you see. क्या बोल रहे हैं कि आपके टीचर की मदद से कंप्यूटर की पिक्चर ढूंढो और उसको लेबल करो अलग अलग पार्ट जो आप देखते हो। फॉर एग्जांपल देखो कैसे, monitor, screen, speaker, processor, mouse, mouse pad, keyboard etcetera, ये सारे पार्ट्स को आपको लेबल करना है। तो आप कैसे करोगे, यहाँ पे देखो आपने समझ लो ये हमें मिली है पिक्चर एक कंप्यूटर की, ठीक है, पूरी। तो हम कैसे इसको आ, लेबल करेंगे, सबसे पहले देखो ये तो हमारा सीपीयू है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जिसको बोलते हैं, ये हमारा है जिससे कंप्यूटर चलता है, हमारा मेन ये है, कंप्यूटर का दिमाग बोलते हैं इसे। फिर हमारा ये है मॉनिटर जिसमें हमें जो भी रहता है कंप्यूटर की जानकारी इस पर दिखती है। उसके बाद ये हमारा कीबोर्ड है जिससे हमें कुछ भी टाइप करना है, सर्च करना है, हम इससे करते हैं। उसके बाद हमारा ये माउस है जिससे हम अपना एरो इधर उधर लेके जाते हैं और क्लिक करते हैं जो भी चीज़ पर क्लिक करना है। उसके बाद ये स्पीकर है, अगर हमें कंप्यूटर में से कुछ भी वीडियो देखना है तो उसकी आवाज़ यहाँ से आती है उस वीडियो की। और ये हमारा माइक्रोफोन है, इससे हमें अगर कुछ बोलना रहता है तो हमारी आवाज़ इससे जाती है किसी तक, ठीक है, माइक्रोफोन लगा के। उसके बाद हमारा ये प्रिंटर, अगर कोई पिक्चर हमें कंप्यूटर से निकालनी हो तो हम इस प्रिंटर से निकालते हैं। ओके, अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, लिस्ट, सॉरी यहाँ पे आपको बोल रहे हैं कि list all the pairs of antonyms you find in the passage. देखो एंटोनाइम्स मतलब क्या होता है, अपोजिट वर्ड्स। आपको ये याद रखना है, एग्जाम में भी आ सकता है एंटोनाइम्स, राइट एंटोनाइम्स, उसका मतलब क्या होता है, राइट अपोजिट वर्ड्स। तो हमें पैसेज में से ढूंढ के लिखना है। पहला क्या है, देखो लॉग ऑन, लॉग ऑन का अपोजिट क्या होगा, लॉग ऑफ, मतलब कि आप लॉग ऑन हो उसका अपोजिट आप लॉग ऑफ हो।
कनेक्टेड, कनेक्टेड का अपोजिट क्या? डिसकनेक्टेड। उसमें थर्ड क्या? लार्ज, लार्ज का अपोजिट क्या? टाइनी, लार्ज मतलब बड़ा, टाइनी मतलब छोटा। कैन, कैन का अपोजिट क्या? कैन नॉट, कैन मतलब कर पाना, बोले कैन नॉट मतलब नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। ओके, उसके बाद क्या है आपको फिफ्थ में क्या है? ऑनलाइन, ऑनलाइन का अपोजिट क्या? ऑफलाइन। रिसीव, रिसीव का अपोजिट क्या? सेंड, रिसीव मतलब मिलना, सेंड मतलब भेजना। ओके, अब क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको देखो क्या बोले, W W W is a short form of world wide web. क्या बोले, जो डब्ल्यू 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 है ये हमारा शॉर्ट फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब का। Find ten other short forms related to I C T, information and communication technology. क्या बोले कि ऐसे ही दस आपको और शॉर्ट फॉर्म ढूँढने हैं आईसीटी के। आईसीटी मतलब क्या? इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, मतलब हमें इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वर्ड्स और ढूँढने हैं जो शॉर्ट फॉर्म हो। तो देखो हम यहाँ पे ढूंढते हैं, चलो तो देखो यहाँ पे हमने ढूंढ के रखा है। पहला क्या है हमारा है ए आई। ए आई मतलब क्या? आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये आपने सुना होगा ए आई, ठीक है। ए आई अभी हमारे दुनिया में आ रही है, एक टाइम बाद होगा सारी चीज़ें ए आई से कंट्रोल होगी, ठीक है। ए आई मतलब क्या होता, होता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब देखते हो रोबोट्स ये सब बनाते हैं ना, उसमें ए आई रहता है, ठीक है। सेकंड क्या? ए सी डी, ए सी डी मतलब क्या? ऑटोमेटिक कॉल डिस्ट्रीब्यूटर, ठीक है। थर्ड क्या? बी टी, बी टी मतलब क्या? ब्लूटूथ, ब्लूटूथ आपके फ़ोन में रहता है, okay. B W, fourth B W, B W मतलब क्या? बैंडविड्थ। उसके बाद क्या है? C A D, C A D मतलब क्या? जिसको कैड बोलते हैं, उसका मतलब क्या? कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, ठीक है। ये एक कोर्स होता है, ओके, इसमें थ्री डी डिज़ाइन ये सब बनाते हैं। उसके बाद सिक्स क्या है? C R S, C R S मतलब क्या? कंप्यूटर रिजर्वेशन सिस्टम। सेवन क्या? लैन, लैन मतलब क्या होता है? एल एन, लैन मतलब क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। एट क्या? L C D, L C D मतलब क्या होता है? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ठीक है। टीवी देखो एल सी डी की रहती है ना, L C D TV, okay. Nine क्या? एम बी, एम बी मतलब क्या? मेगाबाइट, जो आपको इंटरनेट मिलता है, एक एम बी, दो एम बी, तो एम बी का मतलब होता है मेगाबाइट। जी बी का मतलब होता है गीगाबाइट, ठीक है। टेंथ क्या? M P U, M P U मतलब क्या? Micro, micro processor unit, okay. तो ये हमारे हो गए दस short form information and communication technology के। अब देखो एट्थ में चलते हैं। एट्थ में क्या आपको choose a word that has at least four letters in it. क्या बोले आपको एक वर्ड यूज करना है जिसमें कम से कम चार लेटर है। Imagine that it is a short form, और आपको इमेजिन करना है वो शॉर्ट फॉर्म है, मतलब आपको शॉर्ट फॉर्म खुद से बनाना है। Write the name, phrase, words it stands for, क्या बोल रहे हैं, और वो किस चीज़ का शॉर्ट फॉर्म है वो भी आपको लिखना है। फॉर एग्जाम्पल अब देखो एक शॉर्ट फॉर्म ये लोग ने बना के दिखा है step, S T E P, तो इसका फुल फॉर्म क्या है? Sunday and Thursday evening programme. S for Sunday, And T for Thursday E for evening P for programme तो ऐसे आपको बनाना है। तो आप क्या बना सकते हो? देखो WINS W I N S इसके आप कह सकते हो women in need of support second क्या देखो आपको SCAR S C A R तो इसका फुल फॉर्म क्या street children's association for rehabilitation ठीक है? तो इस तरीके से आप दो बनाया है, अगर आप और बनाना चाहो तो और भी बना सकते हो, ओके? तो यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ओके? अभी अगले वीडियो में आपको दूँगा थर्टी थर्टी सेकंड, जिसका नाम है हेलन केलर। ये हम करने वाले हैं, ओके, अगले वीडियो में। तो जितना अभी तक मैंने कराया, आप इसे अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो, लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.